हेलो दोस्तों, मैं विनीता और मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी और गेहूँ के आटे से एक बहुत ही स्वादिष्ट, मज़ेदार सा, चटपटा सा नाश्ता, जिसे आप जब मर्ज़ी अपने घर पे बना के एंजॉय कर सकते हैं। बारिश के मौसम में तो ये खाने में स्वादिष्ट लगता ही है। ऐसे भी जब आपका झटपट से कुछ बना के खाने का मन करे ना तो आप इसको बना डालिए, क्योंकि इस टाइम पे बहुत अच्छी वाली घिया मार्केट में आपको मिल जाएगी। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये वाला नाश्ता देख के, और बच्चे भी इसको खा के ना बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। सभी को पसंद आने वाली, झटपट बनने वाली ये बहुत ही स्वादिष्ट सी रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना। तो दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी अच्छी लगे तो एक लाइक करके जाएँ, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इस चटपटे से नाश्ते को बनाने के लिए देखिए मैंने ये एक 500 ग्राम की घिया ली है, साथ में ली है कुछ कलियाँ लहसुन की और ये दो हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ी सी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। हम थोड़ी लाल मिर्च डालेंगे, उससे कलर भी अच्छा आ जाएगा और थोड़ा सा चटपटा भी बन जाएगा नाश्ता हमारा। अब हमें क्या करना है, घिया को अच्छे से छील के और इसे कद्दूकस कर लेना है। इस तरह के ग्रेटर आपके पास होगा। सारी घिया मैंने देखिए घिस ली है और इसका पानी वगैरह आपको कुछ भी नहीं निकालना है। और साथ में जो अदरक लहसुन लिया था उसका हमने देखिए दरदरा सा पेस्ट बना लिया, मतलब इसको कूट लिया है खलबट्टे में। ये हमने ले लिया है दो कटोरी गेहूँ का आटा। ये थोड़ा सा मोटा वाला आटा है क्योंकि मैं अपने घर पे ही आटा पीसती हूँ, इसलिए ये थोड़ा मोटा वाला है। और साथ में ले लिया है आधा कप सूजी। मेरा आटा गेहूँ और चने का मिक्स है, इसलिए मैं बेसन नहीं डाल रही हूँ। अगर आपके पास सिर्फ गेहूँ का आटा है तो आप इसमें आधा कप बेसन भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे जो हमने घिया कस के रखी थी वो, साथ ही डालेंगे कुछ पाउडर मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी से बहुत अच्छा कलर मिलेगा नाश्ते को। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। मैंने एक चम्मच भर के नमक डाल दिया है। आधी चम्मच डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर। अगेन मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच भर के सूखा धनिया पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, इसकी जगह आप आधी चम्मच चाट मसाला डाल सकते हैं। आधी चम्मच अजवाइन, इसको क्रश करके डालेंगे। एक तो ये डाइजेशन में बहुत अच्छी होती है, साथ ही इसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है। और ये डाल दिया है हमने आधी चम्मच बेकिंग सोडा। हमने बेकिंग सोडा लिया है नाश्ते को खस्ता बनाने के लिए। इसमें डालेंगे दही, आधी कटोरी के जितना दही डालेंगे और एक चम्मच भर के घी, देसी घी है ये। इसकी जगह आप एक दो चम्मच तेल भी ले सकते हैं। और अब इन सभी चीज़ों को मिला के हमें सॉफ्ट इसको गूँथना है। पानी मिलाने से पहले सारी चीज़ों को हम इस तरह से देखिए मिला लेंगे, ताकि जितने भी हमने मसाले डाले हैं ना वो सारे आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं। और अब पानी डाल के इसको गूँथना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मुझे पूरे डेढ़ गिलास पानी लग गया है। आधी कटोरी हमने दही लिया था और डेढ़ गिलास पानी लग गया है।
अभी मैं आपको बताऊँगी कि कितना आपको आटे को लूज रखना है। तो ये देखिए, आटा हमारा मिक्स हो गया है और इसमें आपको बहुत ज़्यादा लोच वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है मतलब आटे को ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं है। मैं थोड़ा सा हाथ पे घी लगा के एक बार इसको चिकना कर लूँगी ताकि ये अच्छे से परात से भी छूट जाए और हाथों पे भी ना चिपके। और किसी भी चम्मच या नाइफ़ की सहायता से इस तरह से हम अपने हाथों को भी क्लीन कर लेंगे और अब हाथों को हम धो के अच्छे से साफ़ करेंगे। और ये मैंने एक जाली ले ली है जो जिससे हम चावल वगैरह छानते हैं ना, वो वाली छन्नी। इसको भी मैं घी लगा के इस तरह से चिकना कर लूँगी क्योंकि हम जो हमारा ये नाश्ता बनाएँगे इसको पहले स्टीम करेंगे। और आटे को मैंने बिल्कुल भी रेस्ट पे नहीं रखा है क्योंकि घिया में अपना बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है तो अगर आप इसको ज़्यादा देर के लिए छोड़ देंगे ना तो आटा जो है हमारा लूज हो जाएगा। जो हमने ये डो बना के रखा है ना, ये ज़्यादा लूज हो जाएगा। तो इस तरह से एक मोटी लोई निकाल के हम इसे इस तरह की शेप दे देंगे, क्योंकि बाद में हम अपने नाश्ते को कट करेंगे। आप चाहें तो इनको गोल गोल करके भी रख सकते हैं और एक जैसे साइज़ के ही हम अपने सारे बनाएँगे। साथ ही मैंने पतीले में पहले से ही पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। जब तक हम ये बनाएँगे तब तक हमारा पानी भी उबल जाएगा। एक ही साइज़ के, एक ही आकार के हमें अपने सारे रोल बनाने हैं। और हाथों को आपको लगे कि चिपक रहा है तो आप दोबारा से उस पर घी या तेल लगा सकते हैं। तो सारे मैंने देखिए बना लिए हैं और इनको जाली में लगा लिया है। अब इनको हम स्टीम करेंगे तो पानी जब अच्छे से उबल जाएगा, उबलते हुए पानी पे ही आपको इसको स्टीम करना है। उसके ऊपर भी जाली रख के और इसे प्लेट से हम ढक देंगे। तो कम से कम 20 मिनट और मैक्सिमम आपको 25 मिनट भी लग सकते हैं इसको कुक होने में, पकाने में। डिपेंड करता है कि आप कितनी फ्लेम पे पका रहे हैं। मैं इसको हाई फ्लेम पे पकाऊँगी। पंद्रह मिनट के बाद एक बार देखिए मैं इसको चेक कर रही हूँ तो कितना बढ़िया से ये देखिए साइज़ में भी बढ़ गई है। साइज़ आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा बड़ा हो गया है और अच्छे से ये कुक भी हो रही है। अब दोबारा फटाफट से इसको ढक्कन को दोबारा से लगा देंगे। और जब तक ये हमारी नाश्ता स्टीम होगा तब तक हम एक चटनी बना लेंगे। तो चटनी बनाने के लिए मैंने लिया हरा धनिया, लहसुन, हरी मिर्च, नमक और दही डाल के अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी में पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालना है इस चटनी में। ये देखिए कितनी बढ़िया सी एकदम हरी हरी हमारी हरे धनिया की चटनी बन गई है और बहुत टेस्टी लगती है ये एकदम सिंपल सी चटनी।
अब यहाँ पे जो हमने स्टीम करने के लिए नाश्ता रखा था, इसको भी 20-22 मिनट हो गए। अब इस तरह से चाकू से एक बार चेक कर लेंगे और ये देखिए चाकू एकदम क्लीन निकल के आ रहा है। ये देखिए बिल्कुल ज़रा सा भी नहीं चिपक रहा है, मतलब जो हमारा नाश्ता है अंदर तक अच्छे से स्टीम हो गया, बढ़िया से पक चुका है। तो समय मैंने आपको जैसे बताया था 20 मिनट भी लग सकती हैं, 25 मिनट भी लग सकती हैं। गैस बंद करने के बाद भी आप 2-4 मिनट उसको छोड़ दें ऐसे ही, तो उसमें भी अच्छे से पक जाता है। और ये देखिए अब बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। आप देख रहे हैं जाली से कितनी आसानी से छूट गया है, क्योंकि हमने इसको थोड़ा चिकना कर दिया था ना। और ये इंडिकेशन है कि जो हमारा नाश्ता अच्छे से स्टीम हो चुका है। अगर ये ज़रा सा भी कच्चा रह जाता ना तो इस तरह से आसानी से नहीं छूटता, फिर ये आपकी जाली पे चिपकता। तो अब इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे और उसके बाद इसे कट करेंगे। तो थोड़ा ठंडा हो गया है ये। अब इस तरह से चाकू की हेल्प से हम इसमें से पीसीज कर लेंगे। देखिए इस तरह से कट कर लेंगे। और अभी मैं आपको दिखाऊंगी इसमें कितनी बढ़िया जाली बन गई है अंदर से, मतलब कितना अच्छे से कुक हो गया है ये। ऐसे तो आप इसको अगर हेल्थ कॉन्शियस हैं आप और मतलब ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना चाहते तामझाम, तो ऐसे भी खा सकते हैं इसको आप चटनी के साथ। लेकिन मैं इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हल्का सा इसमें एक तड़का लगाऊंगी, जिससे इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाएगा। और इसमें आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया जाली बनी हुई है, मतलब ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक चुके हैं। तो सारे आपको इसी तरह से काट लेने हैं और इसे आप चाहें तो एक सप्ताह के लिए फ्रिज में रख के स्टोर भी कर सकते हैं। किसी भी एयरटाइट डब्बे में भर के आप इसको स्टोर कर दें और जब आपको खाना हो तभी आप इसमें एक तड़का लगा लें। तो ये मैं ले लूँगी यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच तेल। तेल की जगह आप घी भी ले सकते हैं। और इसमें तड़का हम लगाएंगे राई का और तिल का, जो सफ़ेद वाला तिल होता है ना उसका। तो जब हमारा जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे आधी चम्मच राई और एक चम्मच तिल। तिल से बहुत अच्छा टेस्ट और क्रंचीनेस आ जाता है इस नाश्ते में। तिल डालने के बाद एक बार बहुत तेज़ी से चटकता है और आपको तेल गरम करने के बाद गैस की फ्लेम लो पे कर देनी है, नहीं तो तिल आपके जल सकते हैं। और लो फ्लेम पे अब आप इसको थोड़ी देर के लिए नाश्ते को अपने को पका लीजिए। सारे पीसेज कढ़ाई में लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। और नीचे से जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो अब इनको पलट के दूसरी तरफ से भी हम सेक लेंगे। दो तीन मिनट लगेंगे इसको सिकने में। लो टू मीडियम फ्लेम पे मैं इनको पका रही हूँ।
एक हल्का सा तड़का लगाने से और थोड़ा सा इसको सेलो फ्राई करने से इसका जो स्वाद है वो बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत ही बढ़िया स्वाद हो जाता है। अंदर से एकदम ही सॉफ्ट और बाहर से इसमें एक अच्छी सी क्रंचीनेस आ जाती है। तो दो मिनट के बाद एक बार इसको पलट के देख लेंगे। ये देखिए थोड़ी थोड़ी ब्राउन ब्राउन सी इस पर एक परत आने लग गई है। जो नीचे से सिक जाएगा उसको हम पलट देंगे और नीचे से दूसरी तरफ़ से भी इसको बढ़िया से इसी तरह से गोल्डन ब्राउन करेंगे। ऊपर से आप थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डाल सकते हैं, इससे फ्रेशनेस आ जाएगी नाश्ते में। तो दोनों ही तरफ़ से हमारा जो नाश्ता है बहुत अच्छे से देखिए फ्राई हो चुका है। इसे हम निकाल लेंगे और जो तेल बच गया है इसमें जो बचा हुआ हमारा नाश्ता है उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितना ज़बरदस्त, कितना स्वादिष्ट, बेहतरीन हमारा चटपटा सा नाश्ता बनके तैयार हो गया। जिस लौकी को बच्चे बिल्कुल खाना पसंद नहीं करते ना, उनके सामने भी अगर आप ये वाला स्नैक्स रख दोगे ना, चट कर जाएँगे मिनटों में प्लेटें। तो ये हमारे हरे धनिया की चटनी, साथ में टोमेटो केचप, आप इमली की चटनी भी ले सकते हैं। और ये हमारा लौकी का ज़बरदस्त सा चटपटा सा नाश्ता। अभी देखिए एक पीस मैं तोड़ के दिखाऊँ आपको कितना बढ़िया सिका है ये। बाहर से देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है। और यहाँ पे अब मेरे बच्चों से सब्र नहीं हो रहा है, क्योंकि जब इस तरह की कोई चीज़ बनती है ना तो बच्चों को बहुत जल्दबाजी होती है इसको खाने में। तो बच्चे खाने लग गए हैं और बच्चों को बहुत ही स्वाद लगा है ये। आप भी अपने घर पे बनाइए, अपने घर के बच्चों को, बड़ों को, सबको खिलाइए। देखिए सबको कितना पसंद आता है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की रेसीपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लें। जल्दी मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक आप सभी को गुड बाय।